प्रेंट्स तो मेरा नाम है विकी सोनार और मैं इस यूट्यूब के फ्लैट्फॉर्म पे आया हूं आपकी मदद करने के लिए तो आपके पास आपका रेजल्ट होगा अपने क्लास 10 पास आउट कर लिए और क्लास 12 पास आउट कर लिए और कॉंग्रेटुलेशन फॉर दिस सम्टूर आपने बहुत महनत की बहुत ज़्यादा माॉक्श अपने प्रफिय देशित करने धैसे वके लिकिन नए बात की स्ट्रेम को सिलेट करना एं तो स्क्रीम सेलेक्श्यन्स पे प्र्रॉब्लम होता है कि हम साईंस ले कॉमर्च ले या फिर आर्ट्स ले तो सुड़न इसा है कि बहुत सारे स्टूडिंस तो यह सोचते हैं कि हमारे मांक्स बहुत जादा अच्छे हो गए थे लिजबल फॉर सब्सक्राइब अगर आप साइंस पर के आपको खुशी मिलते हैं तब आप साइंस लो अधर वाइस मैं इसे बहुत सारे स्टूडेंस को देखा गए ज just for the wrong decision या फिर मैं यूँ कहूं कि जो parents के pressure है या फिर जो समाज का प्रेशर है वो science लेते हैं और उसके बाद मिडवे पर आकर उनको ये पता चलता है कि वो science के लिए student बने ही नहीं थे बेराल इसी के चलते हैं बहुत सारे students ऐसे होते हैं कि वो अपने साल गवा बैठते हैं और फिर से एक अलग stream में आकर एक साल लॉस करके वो अपनी जर्नी को start करते हैं तो मैं इनी चीजों पर बात कर करने के लिए आया हूँ इस YouTube प्लैटफॉम पर और मेरा जो चैनल होगा उस चैनल का नाम होगा किताबी कीड़ा जिस चैनल पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि वैसे कौन से किताबे है science stream पर या फिर किसी भी stream पर ऐसे कौन से किताबे होंगे जिनको पढ़के आप प्रविए करने वाला तो में एक तरीके से मैं यह कहना चाहता हूं कि जो मेरा चैनल है इसमें मैं किताबों को रिव्यू करने वाला हूँ ताकि स्टूडेंस आपको परने में असानी हो आप समझ सको चीजों को और अच्छी तरीके से तो यह सारी information मैं आपको बताने वाला हूं मेरे इस यूट्यूब के platform पे और मैं सारी किताबों को अच्छी तरीके से आपके लिए रिव्यू करके आपके पास लगा चाहता हूं तो दोस्तों अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया हो तिन प्लीज लाइक एट शेयर इट सब्सक्राइब एड़ बैल आइक यू